हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे कैसे अपने चेहरे को साफ रखें। चेहरे की सफाई के लिए साबुन और पानी से रगड़ने के अलावा भी कई चीज़ें होती हैं। आपके चेहरे की त्वचा आपके शरीर की त्वचा से बहुत अलग होती है, तो इसे एक अलग उपचार की आवश्यकता है और यह वह त्वचा है जिसे हर कोई सबसे ज़्यादा नोटिस करता है, तो इसकी अच्छी तरह से देखभाल क्यों नहीं की जाए। तो अभी मैं आपको इसके बारे में बताऊंगी। सबसे पहले हम बात करेंगे, पता लगाए कि आपकी स्किन का टाइप क्या है, किस प्रकार की स्किन है आपकी। आपकी त्वचा ड्राई, ऑयली या नॉर्मल है, आपको यह पता लगाने की ज़रूरत है ताकि आप यह सुनिश्चित कर सके कि आपको पास सही प्रोडक्ट यूज़ कर रहे हो या नहीं। इतने सारे अलग अलग प्रकार के प्रोडक्ट होते हैं। अगर आपकी त्वचा नॉर्मल है तो आपकी त्वचा में नमी, तेल और स्थायित्व का सही संतुलन है। यही वह लक्ष्य है जो आप इसे साफ रखकर हासिल करने की कोशिश करते हैं। यदि आपकी स्किन ऑयली है तो आपका चेहरा धोने के केवल कुछ ही घंटों के बाद चमकदार, चिकना और तेलिया लगने लग जाता है। अगर आपकी त्वचा ड्राई है तो अक्सर परतदार होती है आपकी स्किन। अगर आपकी त्वचा सेंसिटिव है तो आपकी त्वचा अक्सर टाइट, कसी हुई, खुजलीदार होती है और अगर आप किसी केमिकल का संपर्क में आते हैं तो उसको एलर्जी की अनुभव हो सकता है। ऐसे आपको एलर्जी भी हो सकती है सेंसिटिव स्किन है अगर आपकी। कई लोगों की कॉम्बिनेशन स्किन होती है, चेहरे का अलग हिस्सा ड्राई होता है और जबकि चेहरे का कुछ हिस्सा ऑयली होता है। अब हम बात करेंगे दिन में दो बार एक साधारण फेस वॉश का प्रयोग करें, सुबह में एक बार, शाम को एक बार। हर किसी की त्वचा अलग है और अलग अलग चीज़ें ज़रूरी है। आपके लिए सबसे अच्छा ये है कि खोजना कि कुछ फेस वॉश को टेस्ट करना होगा। आप एक फेस वॉश से क्या चाहते हैं? गंदगी, कीटाणु और अतिरिक्त तेल साफ करना, लेकिन इसे आपकी त्वचा के स्वस्थ तेलों की परत का नुकसान नहीं पहुंचाना चाहिए। आपको क्लींजर आपकी त्वचा के प्रकार के आधार पर लेना चाहिए। आप कितना मेकअप करते हैं और कितनी बार आप बाहर का काम करते हैं। उदाहरण के लिए अगर आपकी त्वचा ऑयली है तो आपको एक कम पीएच स्तर का क्लींजर लेना चाहिए, तो आपको तेल की सफाई से अधिक प्रभावी होगा। अगर आपकी संवेदनशील त्वचा है तो आपको केमिकल से भरे हुए क्लींजर नहीं यूज़ करने चाहिए। साधारण साबुन प्रयोग करने से बचें, यह आपके चेहरे के लिए बहुत कठोर होते हैं, आपकी अतिरिक्त तेलों की परत हटा सकते हैं। गुनगुने पानी या ठंडे पानी से अपना चेहरा धोना सबसे अच्छा है। गर्म पानी आपकी त्वचा के स्वस्थ प्राकृतिक तेलों की परत हटा सकता है। आपको व्यायाम करने के बाद पसीना, गंदगी और तेल से छुटकारा पाने के लिए अपने चेहरा धोने की ज़रूरत है, क्योंकि यह आपके रोम छिद्र बंद कर सकता है। अब हम बात करेंगे आपको साफ तौलिए के साथ अपनी त्वचा को सुखाना चाहिए। आपका चेहरा सूखने के लिए रगड़े नहीं, कोमल नहीं, कोमल होता है ये हमारा जो चेहरा है। आपको चेहरे की त्वचा संवेदनशील है, सुनिश्चित रहे कि तौलिया साफ हो, गंदा नहीं होना चाहिए, इसमें बैक्टीरिया ना हो। इसके बाद हम बात करेंगे टोनर की। एक टोनर का प्रयोग कैसे करें? आवश्यक नहीं है, मगर टोनर तेलिया त्वचा, मुहासे और बुरी तरह बंद रोम छिद्रों को हटाने की बड़ी मदद करता है हमारी। टोनर सफाई के लिए अतिरिक्त तेल और मृत त्वचा को हटाने के लिए हमारी सहायता करता है। अब हम बात करेंगे इसके बाद कि अपने माथे, नाक और ठोड़ी, टी जोन जो हमारी होती है, एक साथ काटने, फेशियल पैड के साथ साफ करने के लिए बाद टोनर लगा लागू करें। आंखों के आसपास क्षेत्र में छोड़ते करते हुए कोमल हल्के स्क्रल्स में पैड घुमाएं कि आपकी आंखों में कुछ ना चला जाए। आपकी त्वचा के लिए सही टोनर खोजें। कुछ फार्मूलेज मुहासे वाली त्वचा को स्क्रब करने में मदद करता है। दूसरे फार्मूले संवेदनशील त्वचा के प्रति जलन अवरोधी है। कई त्वचा विशेष एक अल्कोहल आधारित टोनर का इस्तेमाल करें। इसके सिफारिश करते हैं क्योंकि यह तेलीय त्वचा में होने के बाद भी शुष्क कर सकता है। अब हम बात करेंगे अपनी आंखों के आसपास की त्वचा पर नरमी बरतें। अपनी आंखें ना रगड़ें या उन पर कठोर मेकअप रिमूवर का प्रयोग ना करें। चेहरे का वह हिस्सा नाजुक है, इसलिए सुबह ठंडे पानी से अपनी आंखों को अच्छी तरह धो लें। अब हम बात करेंगे अपने चेहरे पर हाथ ना लगाएं। अपने चेहरे को छूना बैक्टीरिया फैल सकता है जो आपके रोम छिद्रों में जलन का कारण बन सकता है। अगर मेकअप या फेस क्रीम लगाने के लिए आपको चेहरे के छूने की ज़रूरत है तो पहले अपने हाथ धो लें और सुनिश्चित करें उनमें तेल नहीं है। इसके अलावा अपने चेहरे को त्वचा अवशेषों और सीबम को इकट्ठा करने के लिए आइटम्स पर रखने के लिए बचें, जैसे कि फ़ोन। सीबम त्वचा ग्रंथियों द्वारा एक तेलीय पदार्थ है जो त्वचा और बालों की नमी में काम करता है। अब हम बात करेंगे अपनी त्वचा के प्रकार के लिए उपयुक्त मेकअप का प्रयोग करें। अगर आप कर सकते हैं तो नॉन एक्नेजेनिक लेवल वाला मेकअप खरीदने की कोशिश करें, क्योंकि यह मुहासे और फुंसियों को रोकने में मदद करता है और यह रोम छिद्र बंद नहीं होंगे। सुनिश्चित करें कि आप पुराने मेकअप का इस्तेमाल नहीं कर सकते। स्किन केयर उत्पाद जैसे भोजन की एक संपत्ति की तिथि होती है, उस तरीके बाद उन्हें उपयोग में लाभ में उत्पादन नुकसान देता है, आपको उसको यूज़ ना करें। तेल आधारित मेकअप का उपयोग करने की बजाय खनिज आधारित, पानी आधारित मेकअप करने का प्रयास करें, जो कि त्वचा को चिकना और सुस्त बना देता है। अब हम बात करेंगे बहुत सा पानी पीजिए। पानी में कम से कम आठ गिलास पीजिए। हाइड्रेटेड रहना है शरीर में पानी बहुत सा सेवन करने का मतलब है कि आपके शरीर ठीक ढंग से काम करने में सक्षम हो जाएगा और साथ ही आपकी त्वचा का स्वास्थ्य और सफ़ाई भी बनी रहेगी। अब हम बात करेंगे एक स्वस्थ आहार लें। एक स्वस्थ आहार में सब्ज़ियाँ, फल शामिल है, चीनी और जंक फ़ूड हटा दिया जाए। कम वसा वाले डायरी उत्पादों की कोशिश करें। एक कम वसा वाले दही में विटामिन ए होता है। हमारी त्वचा के लिए इस पर निर्भर करते हैं। हमारे जीवित एक बैक्टीरिया के आंतों में स्वास्थ्य को बढ़ाते देने में मदद करता है, साथ ही त्वचा की मदद भी करता है। ब्लूबेरी, स्ट्रॉबेरी और प्लूम की तरह उच्च एंटी ऑक्सीडेटेड सामग्री वाले खाद्य पदार्थों का सेवन करें। स्वस्थ त्वचा के लिए ज़रूरी आवश्यक फैटी एसिड खाने के लिए खाद्य पदार्थों की कोशिश करें। ऐसे मछली, अखरोट और सन बीज आवश्यक फैटी एसिड स्वस्थ और कोशिकाओं झिल्ली को बढ़ाते हुए जो बदले में स्वस्थ त्वचा को बढ़ावा देते हैं। अब हम बात करेंगे आगे हम बात करते हैं कि चेहरे की लंबी अवधि तक साफ़ रखना, फेशियल करें। आप ये तो एक ब्यूटिशियन में मिल सकता है कि फेशियल करा सकते हैं या आप घर पर ही फेशियल भी कोशिश कर सकते हैं। आपकी त्वचा के प्रकार पर जो फिट बैठता है, उसमें से एक उपयोग करने का याद रखें। अगर आपकी त्वचा तेलीय है तो तेलीय त्वचा वाला फेशियल का प्रयास करें। एक बढ़िया घर पर बना फेशियल मास्क दूध और शहद का मिश्रण है। सामग्री में सम्मिश्रण के बाद 30 मिनट के बाद आपके चेहरे पर मिश्रण लगाएँ, फिर गर्म पानी से अपने चेहरे को धो लें। फिर त्वचा को स्क्रब करें। नरमी से त्वचा को स्क्रब करना आपके चेहरे में मृत कोशिकाओं को छुटकारा दिलाएँगे, जिससे आपकी त्वचा काली और रूखी दिख सकती है। सप्ताह में एक बार या महीने में एक बार स्क्रब करें। सप्ताह में एक बार से अधिक ना करें, क्योंकि एक महत्वपूर्ण आवश्यक तेलों की आपकी त्वचा की परत को हटा सकता है। एक बढ़िया स्क्रब आपके चेहरे में खून का प्रवाह बढ़ा सकता है, एक स्वस्थ गुलाबी चमक दे सकता है। आपको घर पर स्क्रब बनाने के लिए नमक या चीनी, शहद या पानी बांधने के लिए एक मॉइस्चराइज़र जिसमें विटामिन ई तेल या फिर जैतून का तेल शामिल हो ज़रूरी है। यदि आपका तेलीय त्वचा है तो आप मॉइस्चराइज़र के रूप में एक मसला हुआ केला या एवोकेडो का उपयोग कर सकते हैं। अब हम बात करेंगे मुहासों के छुटकारा कैसे पाएँ। आपको मुहासे कुरेदना और आपके नाखूनों के साथ उन्हें निकालना संतोषजनक है।
लेकिन यह मुहासों से निपटने का सबसे गलत तरीका है। संक्रमण के बीच बचने के लिए मुहासों पर काम करने के लिए पहले ही हाथ अच्छी तरह से धो लें। उन्हें छूने के मुहासे कुरेदना की कोशिश कर रहे हैं, जलन पैदा कर सकते हैं। यदि आप सावधान नहीं हैं तो मुहासे कुरेदना में दाग पड़ सकते हैं। दिन भर में तीन से चार मिनट अपने दाने पर एक ठंडा गीला कपड़ा का टोनिंग कर सकते हैं। इसके जलन कम करने में मदद होगी। एक रुई में लेकर आप लालिमा कम हो सकती है। अगर आपको हम मतलब इससे सलाह देते हैं, हमें त्वचा को कभी रगड़े नहीं, चपके और धीरे से इसे साफ करें। इसमें चेतावनी आपको देते हैं कि सर्दियों के दौरान सफाई करने में ध्यान रखें। इस वक्त आप लंबे समय तक गर्म पानी से नहाएंगे। ज़्यादा सफाई करने में आपकी त्वचा अधिक तेज़ी से सूख सकती है। अगर आपकी संवेदनशील त्वचा है तो पूरे चेहरे पर लागू करने से पहले त्वचा के एक छोटे से हिस्से पर दूध और शहद का मिश्रण लगाएं। चेहरे में मिश्रण में इस्तेमाल किए गए उत्पादों से कई किस्म के एलर्जीज का उत्पादन हो सकता है। यदि आपको किसी उत्पाद से एलर्जी है तो उसका प्रयोग बंद कर दीजिए, किसी और चीज़ के लिए ना देखें। आज का टॉपिक हमारा यहीं ख़त्म होता है। नेक्स्ट टाइम हम नया टॉपिक लेके आएंगे। अगर आपको हमारी दी गई जानकारी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल बटन दबाना ना भूलें ताकि आने वाले समय में आपको हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके।